वाट्स अप लोंडो वेलकम बैक टो आर चैनल जीनो जोन गाइस आज चुके हम लोग यहाँ पर रेड शेडो लेजेंज गेम के साथ और ये गेम बहुत ही ज्यादा दन्वाक के दार होने वाली है लैट टेरी ओहो अपर देडोर्ण वाली हो इस गेम के अंदर मिलता है अप लोग को सब्सक्रीण गेम वाला मसा लेकिन यहाँ पर लोग को वो पली बलेगी वो मिलेगी एक गम बावाली पीसी के अप्सक्रीण और एक होड़ाता शब्द बेदी बान को एक होड़ाता ही वाला मुषड़ाता है तरह भीसी है को वाली बाव में वाली वाली प्रण दोगाँ इस अपर को वाली निए इससे घ्लेटिए धार यहाँ सब्सक्राइए पर छिल्ट कर दूए झाली डोगागाई पर दो जाएफ वह एक एक बहूर नहीं का बीबच नहीं के लिए एक लिए है यह एक दाई का सकता कच्छे जवे है एक आप प्रेकुण आप लोगे का लाटी लिए कि आप है मेर दॉट है करना एक लिएर एक लिए एह व खवार बाहि वहा है what the hell! । वाँ, आपना साइस तो देख लू व तो अपो जजा थी तेंफ लेगें, लेगें और शार जिए जिसमार कि अड़ाई कि अऌिजगेगें दोस्तों पिटाइगोने आली है मारी खतंग टाटा गडबाई गया यह तो नहीं था यह तो नहीं था गेम के लिए आड़े गाइज आटा समझे इतनी गहरी बात बोल दी है आप यह पर करना हम लोगों को चार में किसी एक कर्ण को चीज़ा हुजा है आप जानते हैं मैं तो यहां पर गांटिव दरी अर्जुन और कर्ण का फैनो तो भाई मैं तो यहां पर दनुशुमान हीलो है कि यहां पर यहां पर यह करेक्टर भड़ा जाहना बड़ी आसा लग रहा है मुझे बहएव जीनो बहएव बहएव बढ़ा है कमें चैनल पर प्राइब फुल आन प्यार एंपोर्ट वर्साइए नान दूमेर झालोचीं, इसमीन कि अर्भाई कि एक बंदचेज़ाइजा चांपिना रंपीन, था यह भूंक लिए तृसल सभी यह तूमन आदर चांपिनार श्पार, तूमन यह आदर ने प्रणीष, तूमन इसमीन कि श्वागएं अर्छी चांपिना दौमन, इसमीन इसमी you summoned an attack type champion with great attack and support skills let's head to the campaign map and prepare your champions for their first taste of combat I had only taken an archer type and I have already taken an archer type character this is our campaign mode people you and your champions must fight through his banner lords find him and see if he has turned to syroff look at one thing you have to understand the graphics quality you are getting the story in the story you are getting the cutscene 11 generations of peace had reigned between the kingdom of kerok and the realm of arabia then this is a piece of money a peace now shattered by king teba's brutal campaign of expansion into the neutral lands between the two kingdoms once revered as a pillar of justice king teba had imposed crushing taxes to finance his war with his former ally bringing desolation and ruin upon his own people had the king lost all reason on the orders of the arbiter the company set out to persuade him to renounce his folly and wayward policies even if it meant storming the very gates of kerok castle sam jay will not fall easily like all places in tillaria there are multiple stages of defenders you must defeat all stages to move forward with your journey let's go let's do the castle in the castle this is where you select your team and review the enemy champions before for each battle each champion has unique skills and an affinity that makes them weak or strong against another affinity magic beats spirit spirit beats force force beats magic and you have only two champions let us pick your team and let's go let's select our two archers and let's go notice that your leader has an aura skill these provide special bonuses to all allied champions in a battle जो रेडर के आप लोगी पावर होगी वो पुरी स्कॉट मेलेगी उसकी ट्रेट होगी तो हमें मिलेगी यह पर एक्स्ट्रा एच्पी आरोज अबाव एच अफिनिटी मैच अप अगेंस तेर्स चाले स्टार्ट करते हैं फाइट कोड़ देख्टे हैं मामला कहा जाता है और वो आरहा है red arrow यानि कि आपका टेक वीक है अगर yellow आरहा है तो medium अगर green arrow यानि कि आपका टेक बहुत स्ट्रोंग हम रहेगा है दुश्मन के ऊपर और क्योंकि गेम पे ग्राफिक्स अच्छी है तो भाई अलग ही मजा आरहा है green arrow आ रहा है पाले से मारेंगे और कुछ-कुछ आप लोग के अटेक्स ऐसे हैं जो कि मल्टिपल एनिमीज पर सेम टाइम पर ही अटेक करते हैं पर काम करते हैं पहले मारते हैं ये लास्ट क्रेटर बचाएं ये मारते हैं ये अच्छा ये पर्क्स हैम लोग की ठीक है समझ गया चाले है चलते हैं जरा चैंपियन्स तो यहां पर हम लोग सारे कार्टर्स को देख तो नहीं सकते हैं लेकिन हम अब बास जितने होंगे उतने लोग यहां देख पाएंगे पर्क लिए लगा दिया यहां पर बेसकिल इस गेम के अदर आटिफेक्ट यान की पर्क ही होगा ठीक है कैमपेंड मोड अगली फैट के ओबरते हैं फड़ा फड़ा से मसा रहा है लेट्स गो लोडो गेम काफी बहतरीन और यह गेम भी हमारे सब्सक्राइबर ने बताए तो आप लोग समझ सकते कि आपके सब्सक्राइबर्स भी एक तम कारारा काम कर रहे है इस दुबार यह लोग शीड लेका है है अपर लाइटनी आरो भी है इजी बोलते है लास्ट वेव आजाओ दुश्मने केटे स्ट्रोंग आया है नहीं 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 कैस क्या कर रहे हैं खटे मारो दुनों के मारो यह बबर शेयरी क्या दे यह बबर शेयरी क्या दे क्या करना है मैं समझ गया हूं पर यह बबर यहां पर अपने अपने इस लोंडिक अप्डेशन तो अम लोग यहां पर आप्डेट को भी अप्डेट कर सकते हैं तो फिलाल हमारे पास यह तो क्या क्या हम लोग करेक्टर्स में जूम कर सकते हैं कर सकते हैं ठीक है देखो भाई हमारे पास यह दो क्रेक्टर हैं और दोनों के दोनों सैनी पाची डैर गए कोई साधा मत बोल आजाओ याल मुलोग चलते हैं कि तरफ सरा वरना खामाखा मुझे डाई किलोग का हत खाना पड़ जाएगा बहुत लंबी का था इसे कॉन पड़ेगा तो बेसिकले हम लोग यहां पर ओवर्ल क्रेटर्स गेम में कितने हैं वह तो चेक आउट नहीं कर सकते क्योंकि हमें जितने जितने मिलेगी हम लोग से उतने ही क्रेटर्स को देख सकते हैं कहीं कुछ और रिवार्ट मिल रहा है कि हम लोग को अगली फैटर्स अम लोग की यहां पर ओने वाली है स्टेज 3 और दुश्मन का लेवल दिख रहे हम लोग को आएगेस अम लोग जीच जाएंगा ना जालो भाई देखे जरा किसमे कितना है दम पहले मारें के नमारी यहली पावर वैली ओफ देथ और अब मारेंगे यह वाल आमला आइगेस दोनों काम हो जाएगा एजी बोलते हैं सेकंड विप और दुश्मन के पास भी यहां पर बोव एन एरो वाला क्रेटर्स यहां लाइटनिंग अरो क्या लगता है भाई मतर सच में अगर रहा है कि अर्जुन इंदरास्त्र मार रहा है सोचो जरा यही सेम गेम अगर 3D के अंदर आती ओ भाई मतर सब्सक्राइब मेरे साब से आजकल तो भाई जैसी गेम्स आ रहे हो जाए कि श्यार 2D गेम्स बनने ही नहीं चाहिए मैं 3D के अंदर मज़ा दिखने में आप पर यह भी थोड़ा साइस के पंगा हो जाएगा लेकिन कोई न गेम में मज़ा तो देखो आ रहा है भाई दुश्मन का भाई यह करेक्टर काफी स्ट्रॉंग है और इसको मारने के लिएम लोगों को तोड़ा द्यान से मारना पड़ेगा एक इसके मारते हैं यह वाला अमला दिल पे मारा बान खतम किया इसका काम बहतरीन लेकिन इसके साथ चलेंगे मलग आप इम लोग के आगली फाइट के और बिना किसी देरी के ठीक है यह कहानी फॉर्स्ट मारते हैं लोग यहां पे मलोग की वैली अफ देथ है इस चाहएद और यह ओल्मस्ट मर गया था यह मारते हैं यह यह या फिर यह गल्दी कर दी लाइटनिंग आरो मानना था उई मरमजी आराम से अच्छा हमारी स्ट्रेटिक पी पावर यह कि जब को इसको डेमेस देता तो भाई यहां पर यह प्रोवोक के अटेक करते है दुबारा प्रोव लाइटनिंग आरो अरे अब इसे मर गई अभी तो भाई तीसरी वेव बची थी पंगा हो गया दोस्तों अब थोड़ी सिच्वेशन खराब हो जुकी है क्योंकि तीसरी वेव भी बची है इनके दो करेक्टर से हमारा सिफ एक करेक्टर सिच्वेशन अब थोड़ी दिक्कत करेगी अब शुक्राइब आज एक अगे दो अब आज आज आती है कि हां लगर आय कि सच में मार रहे हैं बहुत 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 ज़्यादा सुंदर गेम है और हम लोग के मिल चुका है यहां पर एक नया करेक्टर अनकॉमन केटिकरी दो स्टार के अंदर बाई जो की स्वार्ड वाला लॉंटा रात है तो ओह ठीक है तो हम लोग यहां पर इसको भी अपने जीनो गिरों के अंदर श पर खेल पाएंगे तो ठीक है अभी दो के साथ चलते हैं आगजल की शायद हम लोग तीनों क्रेटर के साथ के साथ केलने का मौका मिली ही जाएगा देखो यह कुछ कहानी दो लॉंडे यहां है दो लॉंडे हमें यह ला बैटे इसकी जियान का सुनियो माल अबै तेरी बज बढ़िया और अब एक मारते हैं इसके यह यार अपना करेक्टर ना तीसरी वेफ तर सर्वाइव नहीं करता उससे पहली माला जाता है एक मारते हैं यह और आगास किल यहां पर चेंज कर सकते हैं पक्का गेम के अंदर यह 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 इन बात अब एतनी कम हेल्ती बड़की ने इतना बड़ा डाइव देद्या वाई बहुत हैं आप्ट सोज्च और फ़क्स लगाए भी नहीं है और तब हैं लोग यहां पर इतना बहतरी कर पा रहें तो बड़िया बात है और यह गेम के ग्राफिक्स तो आप लो पाकी करेक्टर्स पे भी हम लोगों को थोड़ा आर्टिफेक्ट्स का देख लेना चाहिए क्योंकि भाई देखो अगर इस्ट्रॉंग नहीं होंगे तो फिर वह हो कि यह थर्ड वेफ तक पहुंच नहीं पाएंगे यह लोग सेकंड वेफ के अंदर ही माले जाएंगे और उस यहां पर हम लोगों को इनको यह बढ़िया वाले अर्टिफेक्ट्स सब के अंदर मुझे एक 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 देदे ना चाहिए हम आप तीन पड़े हैं ठीक है अगर मैं तीनों ही करेट्स को तीन तीन दे दूं मतलब एक एक दे दूं तो भी शायद हम लोगा काम बढ़िया बढ लिए होगा तो एक यह लग गया और चेक करते हैं दूसरा यहां में लगा दिया यह वाला और दो यह चार आट इफेक्ट्स हमारे पास और बचे हैं जो कि हम लोग अपने इन करेट्स के अंदर लगा सकते हैं पर ध्यान रहे ऐसा मत करना कि सर्फ अटैक अटैक लगा जा पहुआ रहे हो डिफेंस्च भी चाहिए हमको अटैक भी चाहिए और एच भी भी चाहिए तो सारे स्टैर्स को चेक ओट करना है कि मिक्स में मिले आप लोगो को ठीक है चेक आट करते हम लोग कर जो अगली फाट है वो कहाँ और किस के साथ होने वाली है कैम्पैंड मोड यह रहा हम लोग का पहला कैसल इसकी पाँच भी फाइट और भाई हम लोग यहां पर इसके इस वाले कैसल के एंड तक भी काफी नजस्तिक पहुंच चुके हैं तो भाई बिना किसी दे रही के अपने इन तीन करेटेस के साथ स्टार्ट करते हैं फाइट को और बड़े सीजी सी बते हैं आगया के बढ़ते रहेंगे आप पर डिफिकल्टी बढ़ते रहने वाली है यह देखो अब बचे हैं यहां दोलवांडे पहले मारें का लाइटनिंग स्ट्राइक लाइटनिंग स्ट्राइक तो ओजी है सांड नमला मार रहा है स्वार्समेन दिखाद अपनी तरवार की शक्ती अच्छा इसकी पावर के अंदर जो हमारे टीम के बागि करेटर से वह भी साथ नमला करेंगे हैं यह नि किसका यह अटेक टीम से इखटे अटेक करवाता है बहतरी स्वार्समेन प्रोवोख मत प्रोवोख हो जाएगी वह हम्म्म ठीक है ओल्मॉस्ट मार दिया था यार ओल्मॉस्ट था अब यूज करेंगे लोग यहां पर यह वाला तीनों के पड़ेगी इजी ओ यह तो मरने वाली है अरे मार दिया बिचारे को तू भी निकल लिए यहां से वन शोट डाउने वाला है और इसके मारते हैं नहीं मरेगी एक बारी में आ लेकिन अब मरेगी चल भाई मेरे साथ करम ला ओपी ओपी बोलता है दुश्मन के आर्मर को तोड़ते नेक्स्ट वाइट सीधा अगवड़ेंगे लेवल लेवल चार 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 हमें लेवल चार चार एक के अहम डह लेवलवाईज फिलाल तो मुझे लगता है हमारी बहुत गंदी पिटाई हो सकती है क्यूब कि जब वो लोग यहां पर लेवल चार-9 पांच पे हैं और रहम तर那 लेवल चार चार एक के साथ हैं यानि की ऐसी situation में कुट्टे के पट्टे से पिटाई हो सकती है हमारी यह तो इसकी Master आ चुकी है इनको पर्टिकुलर लिए अप्गेड कहां से करेंगी I guess कहीं ना कहीं तो मैंने इनका बटन चेक करया था बड़िशन का यह तो पर्क्स हो गए यह वॉल्ट्स हो गए जो इनकी Master यह उसका अलग सेक्शन है चैंपियों से लिटे अप के अंदर क्या था वो नहीं यार यह तो ठीक है लेकिन हम लोग इनको लेवल अप कहां से करेंगे आर्टिफेक्स तो ठीक है यह काम करूँ ऐसी बड़िजा है देखने क्या होगा क्या बोलते हो ट्रै कर लेते हैं हां देखने तो भाई देख लेंगे आज़ो चल भाई वैल्य अब देख एजी स्वार्समें अब यह तो इससे मर गया मैं हो già कि को थ्रीवेथे का बैटल कर्डेश स्च्राइट कर नला कीक ди स्ट्राइक यहां से द्यां से अ ध्यां से प्र्रोकुच को एको शेड्या इसका पिभास का क्रिटिकल मार दिया क्रिटिकल के अंदर फायदा आप लोग यह होता कि कभी कई के अंदर ही रितव गार देते हैं अब आप लोगों को काफ़ी जादा पचा सकती है कि अब इस समेय पर दुश्मन के पास तीन करेंट्र से हमारी थीन समय हैं लेकिन अपने करेंट्र team person कि-स भी तरीके से कमजोर नहीं अब इस समय यहाँ पर दो शीली उससर यह देखो देखो वह यहाँ पर शीली उसकर देपर फिर भी इतना वह रोख नहीं पारी एको मारते हैं वन डाउन और यह बस लास्ट करेक्टर बचा हुआ है और यार अल्मोस मर चुकी थी वह कुछ ऐसे ही हमले हमारे मैच इसको बहुत जाथा इंटेंस करते हैं पर हम लोग आचुके हम लोग की लास्ट फाइट के और यानिकि अब यहाँ पर उस वाले कैसल का जो में किंग है उसके साथ हम लोग यहां पर फाइट करने वाले चल बेटा एक गया नेक्स वे लियाओ पॉस्ट मारते हैं लाइटनिंग एरो और इसके साथ कॉम्बिनेशन लगाएंगे हमारे इसका इस बचाए लास्ट बस एलाइस हेल्प करना मेरी साथ में आजाओ क्या हुआ हाथ देखा हा यहां हुआ है ऑबसक्यों हेल्प देखो ढाइज नोटिफिकेशन अट जा मेरी असना होई है राजा भाई काफी क्टड़ मामना लेका है और क्योंकि उसकी शील्ड और वाई भाई भाई दैमेज़ी नेंट कर रहा है 900 का अटैक हम मारें 100-100 भाई वह मारें 900-900 यह तो गई यह तो खतम है यह नहीं मचने वाली 800-500 ठीक है से किया। से लाई साह। कानने स्वार्त्त उन्हा lifes'... तो चलिए दोस्तों यह पर ओचुके हम लोग की कफी बहतरीन वाली बातचीत आयोब आप लोग को समझ में आ गया होगा क्योंगा यह थना है मैं समझा नहीं सकता, मतला समझ लें, मतला काफी लंबे चोड़ टैयलोग हो चुके हैं यहां पर हम लोग मिल चुके यहां पर एक और नया करेक्टर, यानि कि अगली वीडियो के अंदर आप लोग को हमारें चाहर करेक्टर्स के साथ धड़ा धड़ा फाइट देखने को मिल चालिए, बोई से लाइक के में शेयर चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए, फूल ओन प्यार और सपोर्ट पर साइए ऐसी डिफेंट डिफेंट गेम की वीडियो के इस चैनल पहर देन, एंजॉय करते रहने के लिए